हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर हमारा टॉपिक है difference between radial and bilateral symmetry. Radial और Bilateral symmetry क्या होती है, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। और ये question B.Sc first year zoology का सेकंड सेमेस्टर Higher Non-chordata के अंदर बार बार रिपीट होता रहता है दो नंबर में एग्जाम पेपर में। तो आइए इसको देखते हैं कि Radial symmetry क्या है और Bilateral symmetry क्या होता है और इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो Radial symmetry जनरली उन सभी एनिमल्स जिनकी बॉडी ओरल और एबोरल सरफेस में डिवाइड होती है, इनमें Radial symmetry पाई जाती है। आप एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे स्टारफिश आपने देखा होगा जो कि मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, उसकी बॉडी जो होती है वो Radial symmetry होती है। अभी मैं आपको प्रैक्टिकली भी समझाने की कोशिश करूँगा। इस प्रकार के एनिमल्स जनरली सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और इकाइनोडर्मेटा फाइलम में पाए जाते हैं। इन एनिमल्स को किसी भी सरफेस से सेंटर से गुजरती लाइन से काटने पर दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। ठीक, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये बाई Radial, पेंटारेडियल या पॉलीमेरस डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड भी होते हैं। देखिए इस एग्जाम्पल को मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर आपको डायग्राम दिखाई दे रहा होगा, I hope. ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं ये स्टारफिश का डायग्राम है, ठीक है। अब देखिए अगर आप इसको यहाँ से कट करने की कोशिश करेंगे, इसको किसी भी प्लेन से कट करने की कोशिश करते हैं तो ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। आप इसको यहाँ से कट करेंगे तो जितना पार्ट इधर है उतना पार्ट इधर आ जाएगा। अगर आप इसको इस एक्सिस से कट करने की कोशिश करेंगे तो जितना पार्ट इधर है उतना पार्ट इधर आ जाएगा। मतलब आप इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं Radial symmetry वाले एनिमल्स, इन्हें आप किसी भी प्लेन से कट करने की कोशिश करोगे वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे किसी भी एक्सिस से। लेकिन जो Bilateral symmetry होती है उसमें क्या, उसमें क्या अंतर होता है, देखिए जैसे ये हमारे पास एक मक्खी है, अब इसको बीच से कट करने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल बीचों बीच, तभी ये दो इक्वल पार्ट में कट सकता है। अगर आप सोचें कि आप इसको यहाँ से ऐसे कट करने की कोशिश करेंगे ट्रांसवर्सली ऐसे, तो क्या होगा, जो पार्ट इधर है वो पार्ट इधर नहीं रह पाएगा। यही एक, एक ही ऐसा मेन एक्सिस है जहां पर इसे आप कट करोगे तभी ये दो इक्वल पार्ट में जो पार्ट इधर है उतना ही पार्ट इधर आएगा। यानी सिर्फ एक मीडियन एक्सिस है जहां पर कट करके आप इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। तो इसको हम कहते हैं bilateral, bilateral symmetry. Bi means two, lateral means यहाँ पर दो लेटरल साइड में है, तो यानी दो लेटरल साइड की सिमेट्री Bilateral symmetry कहलाती है। तो Bilateral symmetry की आप डेफिनेशन भी नोट कर सकते हैं। जिन एनिमल्स में डोर्सल तथा वेंट्रल सरफेस के साथ साथ एंटीरियर एंड पोस्टीरियर का भी डिफरेंस क्लियर होता है, उन्हें उन ओनली बॉडी के मीडियन एक्सिस से दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। मक्खी का एग्जाम्पल हमने दिया था। तो गाइज इस तरह की जो Bilateral symmetry है ये एनिलिडा या प्लेटीहेलमिन्थिस, मतलब जो फाइलम्स हैं इनमें जो है ज़्यादातर देखा जाता है। ऑलरेडी ह्यूमन भी Bilateral symmetry ही शो करता है। सो गाइज I hope आपका ये क्लियर हो गया होगा कि Radial और Bilateral symmetry में क्या अंतर है और ये दोनों क्या हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.